हेलो दोस्तों, अपना टॉपिक चल रहा है the Old Man And the Sea. First question है, when did Hemingway win Nobel Prize? यानी हेमिंगवे ने, अर्नेस्ट मिलर हेमिंगवे ने नोबेल प्राइज़ कब जीता? उन्नीस सौ चौवन में, 1954 में। और उन्नीस सौ तिरपन में उनको पुलित्जर प्राइज़ भी मिला था फिक्शन के लिए। सेकंड क्वेश्चन है, what things were used as baits by Santiago? यानी बैट्स के रूप में Santiago ने क्या-क्या इस्तेमाल किया था, कौन सी चीज़ें प्रयोग में ली थी? तो सार्डिन मछली और ट्यूना मछली उन्होंने प्रयोग में ली। ट्यूना को एल्बेकोर भी कहा जाता है, जो गर्म जलधारा की जो ट्यूना होती है, क्योंकि गल्फ स्ट्रीम है वो भी एक गर्म जलधारा है, इसलिए ट्यूना को एल्बेकोर भी हम कह सकते हैं। What do you know about la mar and el mar? आप क्या समझते हैं इन दो वर्ड से? देखिए, लामार एंड एलमार ये दोनों ही समुद्र के लिए यूज किए जाते हैं, क्योंकि ये स्पेनिश वर्ड है दोनों ही, और Santiago लामार का इस्तेमाल करता है जो फेमिनिन है, और वो एम्फेसाइज करने के लिए और रोमांटिक मीनिंग देने के लिए लामार कहता है, जबकि दूसरे जो फिशरमैन होते हैं वो इसको मैस्कुलिन समझते हैं और इसके लिए एलमार का यूज करते हैं। La mar and el mar are used for sea. People call her in Spanish, other fishermen call her el mar means masculine, but Santiago calls her la mar, which means feminine, to emphasize or to give a romantic meaning. अगला प्रश्न है, how many baits were set by Santiago? Santiago ने कितने बैट्स लगाए थे? देखिए, ही सेट फोर बैट्स, उसने चार बैट्स लगाए। पहला बैट था वो फोर्टी फेदम पे था। फेदम जो समुद्र की गहराई होती है उसको बोलते हैं फेदम। और सेकंड बैट उसने लगाया वो सेवेंटी फाइव पे लगाया, और तीसरा बैट था वो वन हंड्रेड पे था, और जो चौथा बैट था वो था one hundred and twenty five fathom पर उसने लगाया था। Who says every day is a new day? यह कौन कहता है प्रतिदिन एक नया दिन है? वो कहता है Santiago कहता है, जब वह समुद्र में अकेला होता है तब उसे बात करने वाला कोई नहीं होता है। Who termed the iceberg theory? यानी किसने ये टर्म दी आइसबर्ग थ्योरी की? अर्नेस्ट मिलर हेमिंगवे ने ये टर्म दी थी आइसबर्ग थ्योरी। वह एक अमेरिकन जर्नलिस्ट, नॉवेलिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर और स्पोर्ट्समैन थे। उनका जन्म इक्कीस जुलाई अठारह सौ निन्यानवे को हुआ और उनका देहांत दो जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को यूएस में हुआ।
What do you know about agua mala? देखिए स्पेनिश वर्ड बहुत सारे इस Novel, जो शॉर्ट Novel है उसमें यूज़ किए गए हैं। एग्वामाला का मतलब है स्पेनिश में बैड वाटर होता है और इसका प्रयोग किया जाता है ब्यूटीफुल वेनमस जेलीफिश, जो पोर्तुगीज़ मैन ऑफ वॉर भी जिसे कहा जाता है। एक जहरीली नीले रंग की एक जेलीफिश होती है जिसके, जिसको कहा जाता है और बैड वाटर होता है स्पेनिश में, इसका मतलब एग्वामाला का। Did he eat white eggs and drink liver oil of shark? हाँ, प्रश्न है कि क्या वह अंडे खाता है और शार्क मछली के जो लीवर ऑयल होता है उसको पीता है, तो जवाब हो जाएगा हाँ, क्योंकि मछली पकड़ने से पहले वह चाहता था कि उसके शरीर में कुछ जान आ जाए, स्फूर्ति आए, इसलिए वह ही ate white eggs and drank a cup of shark liver oil, यानी एक कप शार्क का लीवर ऑयल पीता है, क्योंकि वह सर्दियों के लिए अच्छा होता है और आँखों के लिए अच्छा होता है और उससे पकड़ भी अच्छी मजबूत होती है। What do you know about Hemingway's work? देखिए कुछ सेलेक्टेड वर्क्स हमने लिए हैं। 3 स्टोरीज एंड 10 poems, ये 1923 में था। The Torrents of Spring 1925, In Our Time 1926 है, Man Without Women 1927, The Sun Also Rises 1927 है, A Farewell to Arms 1929, The Snows of Kilimanjaro 1932, Winners Take Nothing 1933, To Have and Have Not 1937, The Fifth Column and the First 49 Stories 1938, For Whom the Bell Tolls 1940. Which bird came and sat beside Santiago? यानी जब वो स्किफ पे होता है यानी बोट पे होता है तो कौन सा एक पक्षी आता है वो तो और वहाँ बैठ जाता है आके, तो वो होता है एक वाबलर, एक छोटा सा पक्षी होता है warbler. He said aloud I wish I had the boy. वो जोर से कहता रहता, एक बार नहीं काफ़ी बार कहता है वो कि काश उसके पास लड़का होता, Manolin उसके पास होता तो उसे काफ़ी मदद मिल जाती। ऐसा कौन कहता है? तो ऐसा कहता है Santiago कहता है। There was a fish eating sardines at 100 fathoms. Which fish was he talking about? यानी वो कहता है कि 100 फैदम पे एक मछली है जो सार्डिन को खा रही है, जहां उसने सार्डिन का बैट लगाया था। उसे पता लग जाता है कि वह मछली एक Marlin मछली थी। Did he drink a little water from the bottle? हाँ, उसने बोतल से थोड़ा बहुत पानी पिया था।
They were his principal friends on the ocean. वे उसके मुख्य मित्र थे समुद्र में। तो ये दे शब्द है वो किसके लिए आया है? तो वो Santiago यूज करता है, फ्लाइंग फिश के लिए यूज करता है। वहाँ पे डॉल्फिन्स भी होती हैं, फ्लाइंग फिश भी होती हैं और सी टर्टल्स भी वो देखता है। What do you know about porpoise? आप क्या जानते हैं पोरपोइज के बारे में? यह एक प्रकार की डॉल्फिन मछली होती है और दो पोरपोइज होते हैं, वो रात में उसके नाव के इर्द गिर्द चक्कर काटते हैं। What did he eat for getting strength? यानी ताकत पाने के लिए, क्योंकि काफ़ी देर हो जाती है उसे, वो संघर्ष करता रहता है Marlin को। Marlin जब Marlin उसको इधर उधर घुमाती रहती है, बोट को इधर उधर घुमाती रहती है, उसको ले जाती है, तो उसके हाथ में कट लग जाता है, चेहरे पे कट लग जाता है, खून बहने लग जाता है और उसके लेफ्ट हैंड में क्रैम्प आ जाती है। तो उसको फिर जो ट्यूना मछली होती है उसके मांस उसको खाना पड़ता है ताकि उसकी थोड़ी बहुत जो ताकत है वो बनी रहे। He looked at the sky and saw the white cumulus built like friendly piles of ice cream September sky. यहाँ सिमिले का यूज हुआ है। He is two feet longer than the skiff, the old man said. उसने कहा कि वह नाव से दो फीट लंबी है। तो यहाँ पे ही यूज हुआ है वो Marlin मछली के लिए यूज हुआ है। Marlin मछली के बारे में देखिए। His sword was as long as baseball bat. उसकी स्वॉर्ड थी वो उतनी लंबी थी जितनी की बेसबॉल बैट होती है, और वो एक तरह से टैपर करती थी जैसे कोई रैपियर हो, और वो पानी में दोबारा प्रवेश कर जाती जिस तरह से कोई डाइवर प्रवेश करता है, गोता लगाता है उस तरह से। और he saw the great sheath blade of his tail, यानी जो दराती की तरह जो धारदार उसकी टेल होती है वह उसको भी देखता है, क्योंकि Marlin मछली होती है वो काफ़ी खतरनाक मछली होती है नीले रंग की। Keep warm old man, remember we are in September. ये तब की बात है जब वो समुद्र में नहीं गया था मछली पकड़ने के लिए। तो Manolin जो लड़का होता है वो Santiago से कहता है keep warm old man, remember we are in September. There was a picture in colour of Sacred Heart of Jesus and another of Virgin of Cobre. यानी ये जो तस्वीरें हैं ये ओल्ड मैन के शेक में थी, यानी ओल्ड मैन की जो झोंपड़ी थी, कुटिया थी, उसमें ये तस्वीरें थी। और लास्ट क्वेश्चन है, had there been a tinted photograph in old man shack? क्या वहाँ पे एक टिंटेड फोटोग्राफ होता है ओल्ड मैन के शेक में? तो हाँ होता है, और वह फोटोग्राफ उसकी पत्नी का होता है जो उसने अब उतार कर एक कोने में शेल्फ में रख दिया है।